हेलो बच्चों, तो बात करने जा रहे हैं JEE mains 2024 का क्वेश्चन है। JEE mains 2024, देखिए ये जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, लेकिन मेरे पास स्पेस कम रहने के कारण ये जो है ये ऑप्शन नहीं दिए हैं, इसीलिए ये डायरेक्ट हम लोगों को इतना आंसर लाना है। समझ रहे हैं बात को? ये ऑप्शन वाला क्वेश्चन था। चलिए हम लोग एक एक पॉइंट पर विचार करें। For a reaction at equilibrium, यानी हम लोगों को दे दिया गया जो ये रिएक्शन है, ए जो है डिसोसिएट कर रहा है किसमें, बी में, और ये हाफ सी ये डिसोसिएट हो रहा है। समझ रहे हैं बात को? तो इस तरह से जब ये डिसोसिएशन हो रहा है तो, तो ये जो equilibrium का फॉर्म डिसोसिएट हो रहा है, तो कहा जा रहा है relation between dissociation constant, degree of dissociation and equilibrium pressure P, ये दिया हुआ है। Degree of dissociation, equilibrium constant और प्रेशर के बीच करेक्ट रिलेशन बात करना है। तो सिंपली हम लोग ये समझें जो यहाँ पे हमको जो है केपी फाइंड करना है। क्या फाइंड करना है बच्चों? केपी फाइंड करना है। तो केपी फाइंड करने के लिए हम क्या जानते हैं, देखिए हम इसको अलग से लिख रहे हैं, मेरे पास स्पेस कम होने के कारण जो है हम आप लोगों को जैसे ये केपी लिखेंगे। केपी ये टाइप ऑफ equilibrium constant, क्या समझे, केपी हो, केसी हो, के हो, ये सब equilibrium constant है। और equilibrium constant को यहाँ पे क्या कहा गया है, dissociation constant. अब dissociation constant क्यों कहा गया है जी, देखिए जब भी JEE main और आईआईटी का क्वेश्चन बनाते हैं तो वहाँ 100% आपको प्रेजेंस देना होगा। और नीट का क्या है, जो कुछ क्वेश्चन ये रटा हुआ होता है जो इस तरह से है, लेकिन JEE main और एडवांस का क्वेश्चन तो 100% जो क्या-क्या कॉन्सेप्ट से रिलेटेड है, तो ये तो टूट रहा है, इसीलिए इसका नाम क्या, dissociation constant. और dissociation constant तो एक equilibrium constant है। तो केपी बराबर हम लोगों को क्या चाहिए, यानी PartialPressure किसका चाहिए, बी का, है ना, PartialPressure बी। फिर PartialPressure क्या चाहिए, सी का, आ, पावर हाफ यानी और PartialPressure ए का। यदि ये मिल जाए तो हम पुट कर देंगे और equilibrium constant यानी dissociation constant निकल जाएगा। तो यहाँ पे के पी ना कह करके हम लोगों को क्या कहा गया है, के, यानी ये सब मेंशन किया गया है, ये हम लोगों को मानना है। तो चलिए हम लोग क्या-क्या बात सोचेंगे। सबसे पहले ये ए जो है इनिशियल कुछ ना कुछ प्रेशर होगा, कुछ ना कुछ प्रेशर होगा। अब जो भी आप मान लें प्रेशर, तो मान लेते हैं इनिशियल, इनिशियल प्रेशर जो है वे पी आई मान लेते हैं, क्योंकि पी माना हुआ है तो पी आई मान लेते हैं। और इनिशियल प्रेशर इसका क्या, जीरो। क्यों? जब भी कोई रिएक्शन स्टार्ट हो तो रिएक्टेंट होता है, प्रोडक्ट नहीं होता है। लेकिन आपको बार-बार कहते हैं जो कंसस रहिएगा, जो ऐसा भी हो सकता है जो प्रोडक्ट का जो है कहीं दे दिया जाए, लेकिन न कुछ दिया जाए तो हम क्या समझें बच्चों, जो जीरो। अब समय के साथ ये डिसोसिएट करेगा, अब डिसोसिएट करेगा और हमको रिलेट करना है degree of dissociation से। तो degree of dissociation याद कीजिए हम लोग देखे थे जो अल्फा बराबर mole dissociate, mole dissociate divided by initial mole, ये degree of dissociation का रिलेशन होता है। तो यहाँ पे ये जो अल्फा दे दिए और मोल डिसोसिएट मान लीजिए एक्स और इनिशियल मोल, इनिशियल मोल, तो यहाँ, अ, प्रेशर के टर्म में बात करना है तो इनिशियल प्रेशर लिख देना है। क्या लिख देना है, इनिशियल प्रेशर। और इनिशियल प्रेशर कितना, पी आई मान लिए हैं, इसीलिए, इसीलिए एक्स बराबर क्या कह दें, अल्फा पी आई, एक्स बराबर अल्फा पी आई। जो हम माइनस यहाँ पे एक्स कहते हैं वे एक्स ना कह करके क्या कह दें, अल्फा पी आई। ये बनेगा कितना, प्लस अल्फा पी आई। ये कितना बनेगा, तो plus alpha P I by two, क्योंकि टू से डिवाइड है। इस तरह से टूटने के बाद कहाँ पहुँच जाएँगे, तो pressure at equilibrium, pressure at equilibrium तो पी आई तो इनिशियल जो है P I minus alpha P I और अल्फा पी आई, फिर alpha P I divided by two, ठीक। अब total pressure, total pressure at equilibrium कितना, तो ऐसा कर लेते हैं, यहाँ पी आई कॉमन ले लेते हैं तो P I one minus alpha हो जाएगा, तो P I one minus alpha plus alpha P I plus alpha P I by two, ठीक। तो इस तरह से यहाँ पे, तो ऐसा करते हैं जो P I plus alpha P I cancel होगा, इसीलिए ज्यों का त्यों रखने देते हैं, और alpha P I divided by two. देखिए यहाँ पे तो माइनस है, तो जब ये माइनस है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, कैंसिल, ठीक। और जब ये कैंसिल हो जाएगा तो P I plus alpha P I divided by two, तो फिर पी आई कॉमन ले लीजिए और one plus alpha by two हो गया। ये किसके बराबर हो गया, यानी टोटल प्रेशर एट equilibrium. और इस क्वेश्चन में दिया हुआ है equilibrium pressure P. Equilibrium pressure P का मतलब ये हुआ जब equilibrium स्टेबलाइज हो गया उस समय का प्रेशर। तो according to question, according to question हम क्या कहेंगे, जो pressure at equilibrium, pressure at equilibrium is equal to P I equal to P I one plus alpha by two, यानी ये हमको मिल गया। तो P बराबर हम फिर कह सकते हैं, ऐसा करते हैं पी आई निकाल लेते हैं, तो P I plus, plus देख लीजिए P I equal to P plus one plus alpha by two, ये पी आई का वैल्यू आ गया। अब मिटाना पड़ेगा, इस साइड देख लीजिए आप लोग, नोट करना है कर लीजिए, इस साइड मिटा देते हैं, ठीक ना। चलिए देखिए अब, तो यहाँ पे हमको अब क्या करना है, PartialPressure फाइंड करना है प्रत्येक का। तो PartialPressure देखिए, ये जो PartialPressure है, ये पी ए का जो PartialPressure है, तो क्या कहेंगे, वन माइनस अल्फा और पी आई। अब पी आई का वैल्यू तो मिल गया है हमको, तो one minus alpha P P by one plus alpha by two, ठीक। फिर इसी तरह से किसका निकाल लीजिए बच्चों, तो पी बी का PartialPressure पी बी का निकालिए। तो PartialPressure पी बी का, तो फिर अल्फा तो रहेगा ही, अब पी आई के जगह पे सभी जगह ये रखना है, सभी जगह ये रखना है। तो ये कितना हो जाएगा, हम्म, alpha P by one plus alpha by two. फिर पी सी बराबर, पी सी बराबर अल्फा ज्यों का त्यों रहेगा। अब पी आई के जगह पे, पी आई के जगह पे क्या लिखेंगे, पी और one plus alpha by two, one plus alpha by two. तो इस तरह से ये पी ए, पी बी और पी सी। अब देखिए, आप फिर देखते रहिएगा ठीक से, यानी equilibrium constant के निकालना है, और के निकालने के लिए हमको इस इक्विलिब्रियम का आपको अभी समझाए थे यहाँ पे लिख करके, जो पी बी और फिर पी सी और उसका हाफ डिवाइडेड बाय पी ए, ठीक। अब पी बी देखिए, ये वैल्यू पी बी का आ गया है, तो क्या आया है, alpha P one plus alpha by two. फिर पी सी देखिए, पी सी का वैल्यू यहाँ पे है अल्फा, अल्फा पी और one plus alpha by two, आ, इसका ये पूरे का पूरे हो जाएगा one by two, one by two. ये ठीक से देखिए, ये रहा अल्फा, ये पी और one plus alpha by two और उसका पावर वन बाई टू। अब फिर पी ए बराबर, ये तो सब ऊपर का ऊपर रह गया। अब पी ए बराबर देखिए यहाँ दिखाई दे रहा है one minus one minus alpha और फिर P divided by one plus alpha by two, इतना आ गया। अब देखिए ठीक से, फिर देखिए यहाँ से ये कट जाएगा। अब समझ लीजिए ये क्वेश्चन JEE mains का है, आईआईटी का है, तो उतना दिमाग तो रखना पड़ेगा, नीट वाला तो क्वेश्चन है नहीं। ये कट गया। अब यहाँ पे हाँ इसको ब्रैकेट में रखना है। अब यहाँ पे एक देखिए alpha one plus alpha by ये बचा हुआ रह गया। और फिर देखिए ठीक से देखते रहिए, देखिए एक पी यहाँ से कट कर देते हैं, कट हो गया। अब बच गया एक अल्फा, आ इधर अल्फा बाई एक अल्फा हो गया, आ गुने अल्फा वन बाई टू, देख रहे हैं अल्फा, आ फिर अल्फा वन बाई टू, आ फिर, फिर कितना पी वन बाई टू आ रहा है। अब फिर, फिर कितना one plus one plus alpha by two, फिर यहाँ पे जो है, सॉल्यूशन किए तो ये पलट गया वन माइनस अल्फा। अब देखिए पूरे का पूरे यहाँ देखिए वन बाई टू हो गया एक, एक यहाँ पे, तो कह दें जो अल्फा थ्री बाई टू पकड़ा गया, अल्फा थ्री बाई टू, और फिर पी बराबर वन बाई टू, और फिर अब यहाँ पे ये जो है वन माइनस अल्फा और एक रहा अल्फा वन प्लस टू, तो वन माइनस अल्फा देखिए ये पकड़ाया है वन माइनस अल्फा। अब ये यदि हम इसको सॉल्यूशन करेंगे किसको, इसको तो आ गया ये, यहाँ पे देखिए थोड़ा सा काटने में यहाँ ये है, इसको कटाएगा, ये ज्यों का त्यों रहेगा, ध्यान से, ये इसको हम काट दिए थे, ये इससे कट गया। आ, अब इसको जब हम सॉल्यूशन करेंगे तो देखिए ये वन प्लस अल्फा, अब सॉल्यूशन कीजिएगा तो टू आया कि नहीं आया, देख रहे हैं जगह कम पड़ गया, देखिएगा ठीक से सॉल्यूशन करना पड़ेगा आपको अपना। यानी यहाँ पे ये two plus alpha by two ये पकड़ाया, और इसके ऊपर तो पावर कितना है, हाफ, तो ये हाफ, यानी यहाँ से आपको सॉल्यूशन करना पड़ेगा, तब जो है ये इतना मिल जाएगा। तो मेरे कहने का मतलब इस सवाल में क्या रिलेशन है, कैसे हम लोग इस सवाल को अप्रोच तक पहुँचे, क्या इस सवाल में पूछा जा रहा है, ये देखिए। कहा जा रहा है for the reaction at equilibrium, ये दे दिया गया। रिलेशन बिटवीन dissociation constant. सबसे पहले तो एग्जाम में एकाएक आपको हम हर समय सुनाते रहते हैं equilibrium constant, equilibrium constant, लेकिन यहाँ टर्म दे दिया गया डिसोसिएशन। लेकिन याद कीजिए जो हम बोलते हैं ना आयोनिक equilibrium में जाकर dissociation constant of weak acid, dissociation constant of weak base, ये बात तो बोलते थे, तो वही है यहाँ पे जो dissociation constant मतलब equilibrium constant का फॉर्म और degree of dissociation. तो हम क्या क्या किए, जो इनिशियल पी आई ले लिए, ये बात समझिए जो ये कहाँ से ला लिए, माइनस अल्फा पी आई क्यों किए, तो आपको जो अभी हम लिख करके यहाँ दिखा दिए थे, जो जब भी degree of dissociation होगा तो mole dissociate by initial mole, फिर pressure का बात होगा तो pressure change divided by initial pressure, तो उससे हम माइनस अल्फा, बस इसके बाद तो हम काम करते गए आगे। फिर यहाँ पे हमको क्वेश्चन में दिया हुआ था जो equilibrium पे pressure इतना है, तो हम क्या किए, पी आई निकाल लिए। अब पी आई निकालने के बाद बस काम खत्म हो गया। इसके बाद हम जोड़ घटाव गुना भाग किए हैं। क्या किए हैं, हमको हर हाल में equilibrium constant निकालने के लिए PartialPressure चाहिए, और PartialPressure कहाँ का चाहिए, equilibrium का। तो equilibrium का तो PartialPressure हमको यहाँ पे, यहाँ तो यहाँ हमको पी आई का वैल्यू मिलना चाहिए, जो कि हमको पी आई का वैल्यू यहाँ मिल गया। तो यहाँ पे आपको सॉल्यूशन में थोड़ा सा स्पेस कम होने के कारण यहाँ फिर से अपना अच्छा से सॉल्यूशन कीजिएगा, ये क्या आ जाएगा, आ जाएगा। ठीक है बच्चों, तो चलिए।